Realme की सबसे ज्यादा बिकने वाली सीरीज, सबसे ज्यादा गजब सीरीज Realme 9 सीरीज हमारे सामने बहुत ही जल्दी इनफैक्ट 16 फरवरी को दोपहर 12 बजे लॉन्च हो जाएगी। और इसके बारे में दोस्तों लॉन्च से पहले सारी जानकारी हमारे पास में आ चुकी है। मैंने आपको एक वीडियो पहले भी दी थी जो कि आपने देखी है, काफी तगड़ा वहां पे प्यार दिया है। आज की वीडियो में दोस्तों हमारे सामने एक कंप्लीट अनबॉक्सिंग वीडियो आ चुकी है। हालांकि जो Redmi है ना, ये क्या करता है ना कि चाइना के अंदर स्मार्टफोन को लॉन्च करता है, सारी स्पेक्स हमारे सामने होती है, लेकिन Realme का ऐसा नहीं है। ये इंडिया के अंदर स्मार्टफोन को डायरेक्टली लॉन्च करते हैं, पहले कोई भी स्पेक्स हमारे सामने नहीं आती है, लेकिन फिर भी एक अनबॉक्सिंग वीडियो हमारे सामने आई है और इसके 100% जो भी स्पेक्स है ना प्राइस के सहित हमारे सामने आ चुके हैं। तो आज की वीडियो में हम डिस्कस करने वाले हैं Realme 9 Pro और 9 Pro Plus के बारे में और कंप्लीट जानकारी दूंगा दोस्तों कि आपको ना इसका वेट करना चाहिए अगर आप इस सेगमेंट के अंदर स्मार्टफोन देख रहे हैं। वेट करें या फिर नहीं करें, स्मार्टफोन आज ही ले लें या फिर इसका वेट करें, ये जो कंफ्यूजन है ना, ये सारी जानकारी आज हम क्लियर करने वाले हैं। जय हिंद दोस्तों, मेरा नाम है दीपक और आपका स्वागत है Android Guruji में। अगर आप चैनल पर नए हैं, unboxing, review, comparison, GIVEAWAY के लिए चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकन को ऑल पर सेट कीजिए ताकि आने वाली वीडियो आप तक सबसे पहले पहुंच जाए। यहाँ पे दोस्तों अनबॉक्सिंग वीडियो हमारे सामने आ गई है। अगर हम बात करते हैं ना बॉक्स कंटेंट की, तो एकदम नॉर्मल है, जहां पर आपको डॉक्यूमेंटेशन हो गया, कवर हो गया, एक टाइप सी केबल हो गई और फोन हो गया। इनफैक्ट फोन तो होना ही चाहिए ना। और आपको जो प्रो प्लस है ना, यहां पर आपको 60 वॉट की चार्जिंग और जो प्रो है यहां पर आपको 33 वॉट की चार्जिंग मिलती है। यानी कि नॉर्मल जो भी एक बॉक्स होता है दोस्तों, बिल्कुल वैसा ही आपको टिपिकल बॉक्स और बॉक्स कंटेंट मिलने वाले हैं। अनबॉक्सिंग कैसे भी हो दोस्तों, हमारे सामने मायने रखता है इसके फीचर्स। अगर हम फीचर्स की बात करते हैं, 9 Pro और 9 Pro Plus दोनों ही आपको ना प्लास्टिक में मिलते हैं दोस्तों, लेकिन जो प्लास्टिक है ना, ये थोड़ा सा मैं कहता हूं कि फिनिशिंग इसकी अच्छी की गई है, थोड़ा सा ग्लास के जैसा फील होता है। हालांकि ये ग्लॉसी है, फिंगरप्रिंट आपके बहुत ही आसानी से यहां पे लग जाएंगे। लेकिन दोस्तों यहां पर फर्क क्या है ना कि जो ब्लू कलर है ना, वो कलर चेंजिंग मैकेनिज्म के साथ में आता है, समझ रहे हो। V23 Pro उसके जैसा नहीं है, लेकिन हाँ हल्का बहुत यहां पर जो ब्लू कलर है वो कलर चेंज मैकेनिज्म के साथ में आता है। बिल्ड क्वालिटी के अंदर दो मेजर फर्क यहां पे रखे गए हैं। दोनों की जो डिजाइन है ना, वो बिल्कुल Realme के GT Neo 2 की तरह है दोस्तों। Realme अपनी डिजाइन के साथ में, कलर के साथ में बड़ा बड़ा डे टू लीप लिखना, कभी छोटा लिखना, कभी नहीं लिखना, इन सब के साथ में काफी तकड़ा एक्सपीरियंस करता है। तो यहां पर फर्क क्या है कि जो 9 Pro है यहां पर आपको सिंगल एक बॉटम फायरिंग स्पीकर मिलता है, लेकिन जो Pro Plus है यहां पर आपको डुअल स्टीरियो स्पीकर्स मिलते हैं। 9 Pro में आपको साइड माउंटेड फिंगरप्रिंट सेंसर मिलता है, Pro Plus में आपको अंडर डिस्प्ले फिंगरप्रिंट सेंसर मिलता है।
That's it. बाकी जो बिल्ड क्वालिटी है ना वो एग्जैक्ट सेम है, ये दो चीजें इन्हें थोड़ा सा अलग करती है। बहुत बातें चल रही थी कि 9 प्रो के अंदर आपको आईपीएस मिलेगा, प्रो प्लस में आपको सुपर एमोलेड मिलेगा, न जाने क्या होगा, लेकिन दोस्तों कंफर्मेशन यहां पे आ चुकी है, दोनों स्मार्टफोन में आपको सुपर एमोलेड मिलने वाला है। 9 प्रो की बात की जाए, 6.6 इंच की FHD plus super AMOLED 120 hertz के साथ में 1000 नीट्स की आपको ब्राइटनेस पीक मिलती है, जो कि काफी बेहतर है अगर आप डायरेक्ट सनलाइट में काम करते हैं। प्रो प्लस की बात की जाए तो ये कॉम्पैक्ट साइज आता है दोस्तों, थोड़ा छोटा साइज आता है, 6.43 इंच की FHD plus super AMOLED, लेकिन 90 हर्ट्ज के साथ में 1000 नीट्स की आपको ब्राइटनेस पीक मिलती है। यहां पर जो प्रो प्लस है ना, इसे 90 हर्ट्ज कर दिया गया है, जो प्रो है उसे 120 हर्ट्ज रखा गया है। ऐसा क्यों? इसे हम परफॉर्मेंस के साथ में और बैटरी के साथ में रिलेट करेंगे कि यहां पर क्या कुछ चीजें की गई है। चलिए दोस्तों, परफॉर्मेंस की बात की जाए तो प्रो 9 प्रो यहां पर आपको मिलता है Qualcomm Snapdragon 695, 6 nm fabrication पे आधारित है। 2.2 गीगाहर्ट्ज की आपको पीक ब्राइटनेस पीक मिलती है। छह जीबी और आठ जीबी के आपको दो अलग-अलग वेरिएंट्स मिल जाएंगे LPDDR4X RAM, UFS 2.2 के साथ में। काफी बेहतर चीज है दोस्तों, रीड एंड राइट स्पीड आपको यहाँ पे बेहतर मिलेगी। एचडी हाई सेटिंग्स पर गेमिंग आप यहाँ पे कर पाते हैं, कोई दिक्कत नहीं आती है। ये प्रोसेसर मैंने ट्राइड एंड टेस्टेड है, मैंने काफी इसे यूज किया है वीवो की Y75 series के अंदर, या फिर हम बात करते हैं वीवो का T1, उसमें ये आएगा। हालांकि मैंने आपको T1 की वीडियो पहले ही दे दी, उसमें ये आएगा। Xiaomi की जो सीरीज आ रही है ना अभी, Redmi की Note 11 Pro, उसमें भी आपको ये देखने को मिलेगा। काफी कैपेबल प्रोसेसर है। 6 सीरीज पे आपको नहीं जाना है दोस्तों, ये लगभग लगभग पावर प्रोड्यूस करता है स्नैपड्रैगन 732G के बराबर। Realme 9 Pro Plus अगर हम इसकी बात करते हैं, MediaTek Dimensity 920 6 nm fabrication पे आधारित है। यहां पर भी आपको दो वेरिएंट्स मिल जाएंगे, छह जीबी के, आठ जीबी के, LPDDR4X RAM, UFS 2.2 के साथ में। ये दोस्तों 2.5 गीगाहर्ट्ज तक क्लॉक स्पीड इसकी रहती है, यानी कि प्रो के मुकाबले प्रो प्लस का जो प्रोसेसर है वो थोड़ा कैपेबल है। 6 nm fabrication पे आधारित है, पावर एफिशिएंट है, एनर्जी एफिशिएंट है, गर्म इतना नहीं होता है। और एक मजे की बात दोस्तों, दोनों स्मार्टफोन आपको out of the box Android 12 पर मिलते हैं, ये काफी बेहतर बात है। गेमिंग आप यहां पर भी दोस्तों एचडी हाई सेटिंग्स पे कर पाते हैं। ये सेम प्रोसेसर आपको हाइपर चार्ज में मिला था, उसकी भी मैंने आपको वीडियो दी थी दोस्तों। ये दोनों ही स्मार्टफोन 16 तारीख को मेरे पास में आने के पूरे पूरे चांसेस है। जैसे ये आएंगे दोस्तों आपको एक कंप्लीट अनबॉक्सिंग और उसके बाद में एक कंप्लीट रिव्यू इसका मिल जाएगा। तो अगर आप चैनल पर नए हैं सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकन को ऑल पे सेट कीजिए ताकि वीडियो आते ही आप तक सबसे पहले पहुंच जाए। Android Guruji फैमिली में आपका स्वागत है। कैमरा डिपार्टमेंट यहां पर थोड़ा सा मुझे लगता है कि जो नंबर गेम है ना उसे यहां पर कंट्रोल किया गया है। मैंने आपको Realme 8 सीरीज की वीडियो दी थी ना, जहां पर 188 मेगापिक्सल्स के सेंसर हुआ करते थे, यहां पर उसे कंट्रोल किया गया है। 9 Pro में आपको मिलता है 64 मेगापिक्सल्स का ओमनी विजन का सेंसर है दोस्तों, आठ का अल्ट्रा वाइड, दो का मैक्रो, सोलह का सेल्फी कैमरा। ये मैक्रो डेप्थ को दोस्तों अलग रखिए, इनका कोई भी काम नहीं है। 64 मेगापिक्सल्स का मेन सेंसर और 16 का सेल्फी सेंसर, ये कैसा काम करेंगे ये फोन आने के बाद में पता चल पाएगा। लेकिन मैंने जो रियलमी के स्मार्टफोन यूज किए हैं दोस्तों, इनके जो सेल्फी है ये काफी तकड़ी प्रोड्यूस करते हैं। रियर कैमरा के अंदर कई बार ये कंजूसी कर देते हैं दोस्तों, लेकिन सेल्फी कैमरा इनका परफेक्ट होता है। लेकिन फोन आने के बाद में हम इसकी एग्जैक्ट टेस्टिंग कर पाएंगे। Realme 9 Pro Plus यहां पर आपको मिलता है 50 मेगापिक्सल्स का सोनी IMX 766। ये दोस्तों एक फ्लैगशिप सेंसर है। मैंने आपको अभी Reno 7 Pro की वीडियो दी थी ना, वहां पर इसका यूज हुआ था। वन प्लस के जो स्मार्टफोन है दोस्तों, जो 9 सीरीज आई थी ना, 9 Pro में था शायद ये, वहां पर आपको ये 766 मिलता है। तो ये बजट में भी आपको अब देखने को मिलता है, जो कि काफी तकड़ा काम करेगा। मैंने इसे यूज किया हुआ है। बाकी सेम है, आठ का अल्ट्रा वाइड, दो का मैक्रो, सोलह की सेल्फी। लेकिन ये जो सोनी का सेंसर है दोस्तों, ये इसे प्रो से अलग बनाता है और बेहतर भी बनाता है। मेरा एक एक्सपीरियंस ये कहता है कि 766 काफी तकड़ा काम करता है, लेकिन फिर भी फोन का ऑप्टिमाइजेशन कैसा है, कैसी क्वालिटी प्रोड्यूस करता है, वो हम यहां पर टेस्ट कर पाएंगे फोन के आने के बाद में। तो अगर आप नए हैं, सब्सक्राइब कीजिए, Android Guruji फैमिली में आपका स्वागत है। Realme 9 Pro में आपको 5000 mAh की बैटरी मिलती है, 33 वॉट की चार्जिंग मिलती है और Pro Plus में आपको 4500 mAh की बैटरी मिलती है, 60 वॉट की चार्जिंग मिलती है। तो इसे आप थोड़ा सा यहां पे रिलेट कर सकते हैं कि आपका काम किसमें थोड़ा सा ईजी होता है। प्राइस सेगमेंट की बात की जाए, दोनों ही स्मार्टफोन प्रो और प्रो प्लस 18 से लेकर दोस्तों बाईस हजार रुपए तक निपट जाएंगे। बस इतनी इसकी प्राइस सेगमेंट का आइडिया मुझे है। एग्जैक्ट प्राइस सेगमेंट इसकी हमें लॉन्चिंग के बाद पता चलेगी। चलिए दोस्तों, ये है वो वीडियो जहां पर हमने बात की है Realme 9 Pro और Realme 9 Pro Plus के बारे में। यकीन मानिए दोस्तों, 9i इतना ज्यादा बेहतर नहीं था, लेकिन 9 Pro और 9 Pro Plus market के अंदर काफी तकड़ा कंपटीशन करने वाले हैं। Redmi की Note 11 सीरीज इतना ज्यादा नहीं चलेगी जितना ये 9 Pro चलेगा। और काफी स्मार्टफोन ऐसे हैं दोस्तों जो कि 695 और 920 के साथ में आते हैं। तो मार्केट के अंदर दोस्तों काफी तगड़ा कंपटीशन देने आ रहा है Realme 9 Pro और 9 Pro Plus। अगर आपके कोई भी सवाल, सुझाव, फीडबैक रहते हैं इन्हीं स्मार्टफोन के बारे में, तो आप मुझे कमेंट कर सकते हैं, वहां पर हम थोड़ा सा और डिस्कस कर लेंगे। हमारे चैनल पर दोस्तों गिव अवे लाइव है, अगर आप नए हैं और आपने पार्टिसिपेट नहीं किया है, पार्टिसिपेट कीजिए, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। मैं मिलता हूं आपसे अगली वीडियो में। कीप वॉचिंग, कीप शेयरिंग, जय हिंद।